क्या आप भी सर्दी, खांसी, जुकाम, सीने में जकड़न, कफ से परेशान हैं? दवाइयाँ खा खा के पक गए हैं लेकिन आराम ही नहीं पड़ रहा है? तो ऐसे में आपको आज की ये सौ फ़ायदे वाली अदरक के हलवे की रेसिपी को ट्राई करना चाहिए, क्योंकि ये नॉर्मल हलवा नहीं है। इस हलवे के अंदर मैंने ऐसी चीज़ें ऐड की हैं जिसके हफ़्ते भर के प्रतिदिन सेवन से आपकी गले से जुड़ी सभी समस्याएँ ख़त्म ही हो जाएँगी। और ये हलवा इतना टेस्टी बनता है कि इसे बच्चों से लेकर बड़े सभी बहुत मज़े से खाएँगे, फ़ायदा भी होगा। इसको कैसे बनाना है, कैसे खाना है, चलिए वीडियो को देख लेते हैं। तो आज की जो रेमेडी है इसको बनाने के लिए हमें चाहिए होगी अदरक यानी जिंजर। सर्दियों का मौसम है फ्रेंड, मार्केट में काफ़ी अच्छी अदरक आई रही है, आप ले लीजिएगा। फिर दो तीन पानी धो के साफ़ कर लीजिएगा ताकि जो गंदगी हो, मिट्टी हो निकल जाए, क्योंकि अदरक को धोने के बाद में छीलेंगे इसको, फिर हम वॉश नहीं करेंगे। तो यहाँ मैंने ली है सौ ग्राम अदरक। आप ज़्यादा क्वान्टिटी में भी अदरक का यूज़ करके अदरक का हलवा बना सकते हैं। धोने के बाद में सुखा लिया था, फिर जितना एक्स्ट्रा पानी निकल गया, फिर इसको मैंने स्पून से क्या किया है, छिलका हटाया है। आप चाहे चाकू यूज़ कर सकते हैं, लेकिन स्पून से क्या होता है, सिर्फ छिलका निकलता है, वेस्टेज नहीं होती है। और ये देखिए मैंने यहाँ पे छिलका हटा दिया है, अदरक साफ़ हो गई है। जो छिलका है ना, इसको आप चाय बनाने में यूज़ कर सकते हैं, चाय बहुत टेस्टी बनती है इससे। तो बस ऐसे फटाफट हम सारे अदरक को छील लेते हैं जितना हमको यूज़ करना है हलवा बनाने के लिए। तो ये देखिए मैंने यहाँ सौ ग्राम अदरक को छील लिया, रफली कट कर लिया है। अब इसको हम क्या करेंगे, ग्राइंड करेंगे, डाल देते हैं मिक्सी जार में। साथ में ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी, दो बड़े चम्मच, ताकि इसको पीसना आसान हो जाए। अब ग्राइंड कर लेते हैं। और यहाँ पे अदरक को ग्राइंड करने के बाद में देखिए जो अदरक का पेस्ट है बनके तैयार हो गया है। अदरक को हमको ऐसे पीसना है कि कोई भी रेशे इसमें ना दिखे। अगर रेशे रहेंगे तो अदरक का जो हलवा बनेगा खाने में अच्छा नहीं लगेगा। ये देखिए तो अदरक का जो पेस्ट है बनके तैयार हो गया एकदम परफेक्ट। अब इसमें हम कुछ और भी चीज़ें ऐड करेंगे जिससे हमारा जो अदरक का हलवा बनेगा काफ़ी काफ़ी हेल्दी बनेगा। तो गैस पे रखेंगे पैन, गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे। इसमें ऐड कर देंगे दस से बारह काली मिर्च के दाने, एक टुकड़ा दालचीनी का। फ्लेवर के लिए मैंने यहाँ पे ली है चार से पाँच हरी इलायची, चार से पाँच फूल वाली लौंग लेंगे। और हलवे को और हेल्दी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है दस से बारह तुलसी के ताज़े पत्ते। छोटी आधी चम्मच मैंने यहाँ पे अजवाइन का यूज़ किया है। और साथ में डाल देंगे टेस्ट को बढ़ाने के लिए, अपनी रेमेडी को और हेल्दी बनाने के लिए एक चम्मच भर के सफ़ेद तिल। तिल तासीर में बहुत गर्म होता है, सर्दियों में खाना चाहिए। और फ्रेंड जितने मसाले मैंने यूज़ किए हैं ये हमारे गले के लिए बहुत अच्छे होते हैं। कफ हो, कोल्ड हो, ये मसाले हमारे बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं आज की रेमेडी में। सबको हमें क्या करना है, मीडियम फ्लेम पे सेक लेना है क्रिस्पी होने तक। तो ये देखिए सारे जो मसाले क्रिस्पी हो गए हैं एकदम परफेक्ट। अब गैस को बंद कर देंगे, इसको निकाल लेंगे प्लेट में ठंडा करने के लिए। फिर इसको हम ग्राइंड करेंगे। अब सेम पैन में डाल देंगे दो चम्मच भर के देसी घी। हमें घी का यूज़ करना, तेल नहीं यूज़ करेंगे। जब घी हल्का सा गर्म हो जाएगा फिर इसमें ऐड कर देंगे हम दो चम्मच भर के बेसन।
बेसन से जो हमारा हलवा बनेगा वो बहुत बहुत टेस्टी बनेगा। तो एक साइड हेल्दी भी हो जाएगा, एक साइड टेस्टी भी हो जाएगा। तो बच्चे से लेके बड़े से भी बहुत मज़े से खा भी लेंगे, उनको कोई दिक्कत भी नहीं होगी और बहुत अच्छा लगेगा उनको खाने में। तो बस बेसन को भून लेते हैं मीडियम फ्लेम पे, जब तक बेसन अच्छे से भून ना जाए। और फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगती हो, आपको पसंद आती हो, तो प्लीज़ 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 मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और साथ ही साथ हाँ, मेरे वीडियो को आप कहाँ से देख रहे हैं, किस सिटी से देख रहे हैं, आपकी सिटी का नाम क्या है, कमेंट बॉक्स में लिखना बिल्कुल ना भूलिएगा, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। और ये देखिए, आपसे बातें करते करते बेसन कितने अच्छे से भुन गया है। जब बेसन भुन जाता है ना तो रूखेपन से चिपचिपे फॉर्म में आ जाता है। तो बेसन बहुत अच्छे से भुन गया, काफ़ी अच्छी महक आ रही है। तो बस बेसन को निकाल लेंगे हम प्लेट में। बहुत नहीं भुनेंगे तो बेसन जल जाएगा। अब इसको कैसे यूज़ करना है, किस तरीके से हम हलवे में यूज़ करेंगे, आप वीडियो स्किप मत करिएगा, पूरा देखिएगा। पैन को हल्का साफ़ कर लेंगे, फिर से डाल देंगे इसमें दो चम्मच देसी घी। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, एक ही पैन यूज़ करेंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे हम कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो मैंने यहाँ पे लिया है दो चम्मच अखरोट, दो चम्मच बादाम और दो चम्मच काजू। घी में डाल के क्रिस्पी कर लेंगे ताकि जो अच्छा सा फ्लेवर होता है ना ड्राई फ्रूट्स का, वो हमारे हलवे में आ जाए और वो काफ़ी टेस्टी बन जाएगा। अच्छे से भून लेते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको एक पॉइंट नोट करना है, अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं, बड़े बूढ़े हैं, जो ड्राई फ्रूट को चबा नहीं सकते हैं, उनको दिक्कत आएगी, लेकिन उनको आपको ये रेमेडी खिलानी है तो आप ड्राई फ्रूट को फ्राई करने के बाद में मिक्सी में डाल के पीस लीजिएगा, फिर हलवे में ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे यूज़ कर लीजिए, जैसे भी आपको ठीक लगे। मैंने आपको पॉइंट क्लियर कर दिया है। अब जितना लेफ्ट ओवर घी पैन में बचा हुआ है ना, उसमें डाल देंगे हम ये अदरक का पेस्ट। और इसको हम क्या करेंगे, हल्का सा घी में भून लेंगे, क्योंकि अदरक के अंदर हल्की सी कड़वाहट होती है, उसको कम करने के लिए और अदरक के अंदर जो हमने एक्स्ट्रा पानी ऐड किया था उसको कम करने के लिए इसको हम हल्का सा भून लेंगे। तो बस एक मिनट के लिए इसको हम मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भून लेते हैं। और ये देखिए अदरक को हल्का सा भून लिया है, कलर भी चेंज हो गया है, साथ में अदरक की काफ़ी अच्छी महक आ रही है। तो बस अदरक को भूनने के बाद में अब इसमें ऐड कर देंगे हम भुना हुआ बेसन। तो अदरक को हल्का सा भून लेंगे, फिर बेसन के साथ में भूनेंगे ताकि बेसन के अंदर जो फ्लेवर है और जो हमने घी ऐड किया है वो सब अच्छे से मिक्स हो जाए एक दूसरे के साथ में। तो लगभग दो तीन मिनट के लिए भून लेंगे ताकि सारे जो फ्लेवर्स हैं एक समान हो जाएं। और ये देखिए मैंने यहाँ बेसन को, अदरक को अच्छे से भून लिया है, काफ़ी अच्छी महक है इस टाइम में मेरे किचन के अंदर। तो अब इसमें ऐड कर देंगे हम मिठास के लिए गुड़ यानी जैगरी। तो मैंने यहाँ पे लिया है डेढ़ सौ ग्राम गुड़, क्योंकि मैंने यहाँ पे सौ ग्राम अदरक का यूज़ किया था। अदरक की क्वान्टिटी में हम गुड़ थोड़ा ज़्यादा यूज़ करेंगे। गुड़ के अंदर होता है भारी मात्रा में आयरन, कैल्शियम, जो कि हमारी हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है। साथ ही साथ इसकी जो तासीर होती है काफ़ी गर्म होती है, सर्दियों में गुड़ खाना चाहिए और हलवे में गुड़ का टेस्ट बहुत अच्छा आने वाला है। लेकिन गुड़ को अच्छे से मेल्ट करने के लिए हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी, लगभग एक बड़े चम्मच, ताकि जो गुड़ है ना सभी चीज़ों के साथ में जल्दी से मेल्ट हो जाए, मिक्स हो जाए। अच्छे से मिला देंगे, लगातार चलाते रहेंगे जब तक गुड़ मेल्ट हो रहा है। जो हमने खड़े मसाले भुने थे पैन के अंदर, उसको हम हल्का सा क्रश कर देंगे।
इसको हमें एकदम बारीक पाउडर ही बनाना है, नहीं तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग फ्लेवर का हो जाएगा। हल्का दरदरा रखेंगे, आप चाहे मिक्सी का भी यूज़ कर सकते हैं। मिक्सी भी यूज़ करिए, कुटनी यूज़ करिए, जो भी आप यूज़ कर रहे हैं, मसालों को हल्का दरदरा ही पीसिएगा। और ये देखिए मैंने यहाँ सभी खड़े मसालों को हल्का दरदरा ही पिसा है, तब बारीक पाउडर नहीं बनाया है। ये देखिए तो यहाँ पे जो मसाला है पिस के तैयार हो गया है। और ये देखिए मिनटों में जो गुड़ है अच्छे से मेल्ट हो गया, सभी चीज़ अच्छे से एक समान सी हो गई है। अब इसमें ऐड करेंगे हलवे को और हेल्दी बनाने के कुछ और भी चीज़ें। तो यहाँ मैंने लिया है छोटी आधी चम्मच हल्दी पाउडर, जो कि एंटीबायोटिक की तरह हमारी बॉडी में काम करता है। एक चुटकी मैंने यहाँ पे सेंधा नमक यूज़ किया, सफ़ेद नमक नहीं, सेंधा नमक यूज़ करना है। सेंधा नमक बलगम को मेल्ट करने में काफ़ी कारगर होता है। और साथ में ऐड कर देंगे हमारे क्रश किए हुए मसाले। अब सबको हम फटाफट मिला देंगे और लगभग दो मिनट के लिए भून लेंगे ताकि सारे जो फ्लेवर्स हैं, उनके जो बेनिफिट्स हैं हमारे अदरक के हलवे में अच्छे से आ जाएँ। और यहाँ पे देखिए दो मिनट के लिए भून लिया है और ये देखिए हलवे ने किस तरह से घी को छोड़ दिया है। तो यहाँ पे हमारा सुपर हेल्दी टेस्टी सौ गुणों से भरपूर अदरक का जो हलवा है बनके तैयार हो गया है। लेकिन अभी हम क्या करेंगे, इसमें एक चीज़ और ऐड करेंगे, उसके लिए हम हलवे को हल्का ठंडा कर लेंगे। तो लगभग दो तीन मिनट के लिए हलवे को लगातार चलाते हुए ठंडा कर लेना है। और यहाँ पे जो अदरक का हलवा है हल्का ठंडा हो गया है। लास्ट में डाल देंगे इसमें बहुत ही मेन चीज़ जो कि है हनी यानी शहद, इसको डाल देंगे। लेकिन हलवे को हल्का ठंडा करने के बाद में डालना है। तो मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच भर के यूज़ किए हैं शहद का यानी हनी का। अच्छे से मिला देंगे। तो आप किसी ब्रांड का कोई भी शहद ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और देखिए जितनी चीज़ें मैंने यूज़ की हलवा बनाने के लिए सभी हमारी हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छी है। और साथ ही साथ जितनी चीज़ें मैंने ऐड की है वो स्पेशली मैंने कफ को, बलगम को मेल्ट करने के लिए उपयोगी चीज़ें यूज़ की है। तो ज़रूर ट्राई करिएगा फ्रेंड, इतनी हेल्दी इतनी टेस्टी रेसिपी जो कि बच्चों से लेकर बड़े सभी बहुत ही मज़े से खा लेंगे। साथ में डाल देंगे थोड़े ड्राई फ्रूट फ्राई किए हुए। अब आता है बहुत ही मेन पार्ट कि इस अदरक के हलवे को हमें खाना कैसे है, कंज्यूम कैसे करना है, ये हमें बेनिफिट कैसे देगा। तो ध्यान सुनिएगा, बड़े लोग जो है वो सुबह नाश्ते के बाद एक चम्मच, रात में सोते समय एक चम्मच, छोटे बच्चे हैं पाँच साल से जो बड़े बच्चे हैं छोटी आधी चम्मच, रात में छोटी आधी चम्मच खा लीजिएगा। लेकिन खाना कैसे है, सिंपली आपको जीभ में रख के चाटना है इसको और धीमे धीमे इसके जो फ्लेवर्स है उसको निगलना है। लेकिन खाना खाने के बाद खाना है, सुबह टाइम पे नाश्ता करने के बाद में, रात में भी खाना खाने के बाद। लेकिन पानी और दूध का यूज़ नहीं करना है लगभग आधे घंटे के लिए। धीमे धीमे चाटते जाइए, निगलते जाइए, बहुत टेस्टी होता है। और आधे घंटे तक कुछ भी लिक्विड मत यूज़ करिए, कुछ भी मत खाइएगा और सो जाइएगा। इससे क्या होगा, आपके गले के अंदर बहुत धीमे धीमे ये वर्क करेगा। हफ्ते भर में आपको बहुत फ़ायदा मिलने वाला है, मैं गारंटी से कह रही हूँ। अगर आपको आज की ये रेसिपी मेरी मेहनत पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को प्लीज़ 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 ढेर सारा लाइक करें, शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा, ताकि इस तरह की हेल्दी टेस्टी यूनिक रेसिपी मैं आपके साथ में आगे शेयर करती रहूँ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ में, अभी के लिए take care and bye bye.
आप मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं तो प्लीज़ फॉलो करिएगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thanks to watch Priyanka kitchen zone.